Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में और मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं अनदर वीडियो। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश के दर्रे, हिमाचल प्रदेश में कौन-कौन से दर्रे कौन-कौन सी पोजीशन के ऊपर स्थित हैं। तो आज हम इसी के बारे में जो important क्वेश्चन है वो स्टडी करेंगे। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर आप हमारे चैनल के ऊपर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। और आपके लिए एक नोटिफिकेशन है, जो हमने न्यू चैनल बनाया है उसके ऊपर आज आपको पहली वीडियो देखने को मिलेगी। चैनल का नाम है N C E R T chemistry. कल हमने उसमें इंट्रोडक्शन डाली थी, आज हम उसमें चैप्टर वन का फर्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे। तो उस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को देखना ना भूलिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसका लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां पर जाकर उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो हमारे पास पहला क्वेश्चन है, कौन सा दर्रा लाहौल क्षेत्र को चंबा जिले के भरमौर इलाके से जोड़ता है? कि कौन सा दर्रा है जो कि लाहौल को चंबा जिले के भरमौर से जोड़ता है? तो वो है हमारे पास कुगती दर्रा। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारे पास, कुंजुम दर्रा कहाँ पे अवस्थित है? कि जो कुंजुम दर्रा है वो कहाँ पे स्थित है? तो जो कुंजुम दर्रा है हमारे पास वो स्थित है स्पीति घाटी में। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारे पास, निम्न में से कौन सा दर्रा चंबा जिले में स्थित नहीं है? यहाँ पर आपसे ये पूछा गया है कि चंबा जिले में कौन सा दर्रा स्थित नहीं है। तो आप देखोगे जो सांच दर्रा है, चीनी दर्रा है, चोबिया दर्रा है, ये सारे के सारे जो हैं आपके चंबा में स्थित है। और जो कुंजुम दर्रा है आपका वो चंबा में स्थित नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कौन सा दर्रा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कौन सा दर्रा लाहौल को स्पीति से पृथक करता है? अब आ गया कि कौन सा दर्रा जो है जो लाहौल को स्पीति से पृथक करता है, तो वो है आपके पास कुंजुम दर्रा। अभी आपसे थर्ड क्वेश्चन में यही पूछा गया था कि चंबा में कौन सा स्थित नहीं है, तो कुंजुम दर्रा यहाँ पे राइट आंसर था, क्योंकि कुंजुम दर्रा जो है वो लाहौल स्पीति में प्रेजेंट है। नेक्स्ट हमारे पास, हमटा दर्रा किस जिले में स्थित है? जो हमटा दर्रा है वो कौन से जिले में स्थित है? वो है आपके पास कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में प्रेजेंट। नेक्स्ट हमारे पास कुगती दर्रा कहाँ पे स्थित है? जो कुगती दर्रा है आपका वो कहाँ पे स्थित है? लाहौल भरमौर के बीच में। नेक्स्ट हमारे पास पिन पार्वती दर्रा जोड़ता है, तो आपको पता है कि जो पार्वती है, पार्वती नदी वो कुल्लू में बहती है और पिन पार्वती दर्रा कहाँ पे हुआ आपका? कुल्लू और स्पीति को जोड़ता है ये। नेक्स्ट हमारे पास कौन सा पहाड़ी दर्रा स्पीति को लद्दाख से जोड़ता है? अब यहाँ पे है कि लद्दाख को स्पीति के साथ कौन सा दर्रा जोड़ता है, तो वो है आपके पास कांगला दर्रा। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारे पास सांच दर्रा किसे जोड़ता है? कि जो सांच दर्रा है वो किसे जोड़ता है? तो वो जोड़ता है चंबा और पांगी को। क्वेश्चन नंबर टेंथ है हमारे पास रोहतांग पास किसके बीच है? काफ़ी फेमस है ये रोहतांग पास। तो रोहतांग पास जो है हमारा वो कुल्लू और लाहौल के बीच में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास रोहतांग दर्रा किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में रोहतांग दर्रा प्रेजेंट है। नेक्स्ट है हमारे पास हाथीधार किस जिले की सीमा बनाती है? कि जो हाथीधार है वो कौन से ज़िले की सीमा बनाती है? तो हाथीधार जो है आपके पास वो चंबा और कांगड़ा की सीमा फॉर्म करती है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन हमारे पास हिमाचल प्रदेश का कौन सा दर्रा सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है? तो वो है आपके पास परांगला दर्रा। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट हमारे पास फोर्टीन रोहतांग के अलावा अन्य दर्रा जो लाहौल से कुल्लू को जोड़ता है। एक तो हम डिस्कस कर चुके हैं कि रोहतांग दर्रा जो है वो कुल्लू और लाहौल को जोड़ता है। अब दूसरा दर्रा कौन सा है जो कुल्लू और लाहौल को जोड़ता है? तो वो है आपके पास हामटा दर्रा। नेक्स्ट हमारे पास सिपकी दर्रा कौन से ज़िले में स्थित है? काफ़ी फेमस है ये, तो ये प्रेजेंट है आपके पास किन्नौर में। नेक्स्ट हमारे पास कौन सा दर्रा चंद्रभागा का स्रोत है? कि जो चंद्रभागा नदी है जो कि आपके पास लाहौल स्पीति में निकलती है, तो कौन से दर्रे से वो निकलती है? तो वो निकलती है आपके पास बारालाचा पास से। ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है हमारे पास सिपकी दर्रा कहाँ से कहाँ तक जाता है? कि जो सिपकी दर्रा है वो कहाँ से कहाँ तक जाता है? तो वो आपके पास जाता है किन्नौर से तिब्बत तक। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर है, यहीं से सतलुज नदी भी निकलती है। नेक्स्ट है, कुंजुम दर्रे की ऊंचाई कितनी है आपके पास? तो जो कुंजुम दर्रा है उसकी ऊंचाई है आपके पास 4950 मीटर्स। क्वेश्चन नंबर 19 हमारे पास, हाथीदार किस जिले में है? तो हाथीदार जो है आपके पास वो है आपके पास चंबा डिस्ट्रिक्ट में प्रेजेंट। क्वेश्चन नंबर 20 हमारे पास, निम्न में से कौन सा दर्रा हिमाचल प्रदेश के बाहर स्थित है? यहाँ पर आपको बताना है कि हिमाचल प्रदेश के बाहर कौन सा दर्रा स्थित है। तो आपको पता है कि बारालाचा भी हिमाचल प्रदेश में प्रेजेंट है, रिच टोंग भी हिमाचल प्रदेश में प्रेजेंट है, मतलब मगर जो आपके पास खैबर दर्रा है वो हिमाचल प्रदेश के बाहर स्थित है। तो ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 21 है हमारे पास, रोहतांग दर्रा या रोहतांग पास की ऊंचाई कितनी है? हमें पता है कि ये कुल्लू में स्थित है, तो आपको बताना है कि इसकी जो ऊंचाई है वो कितनी है। तो इसकी ऊंचाई हमारे पास 3980 मीटर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, सांच पास किस जिले में स्थित है? तो जो सांच पास है वो स्थित है हमारे पास चंबा डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट है हमारे पास, छोबिया दर्रा कौन से जिले में स्थित है? जो छोबिया दर्रा है वो कौन से जिले में स्थित है? वो हमारे पास स्थित है चंबा डिस्ट्रिक्ट में। मैक्सिमम दर्रे जो हैं चंबा, कांगड़ा, कांगड़ा में भी कम ही है, सबसे ज़्यादा लाहौल स्पीति, किन्नौर, ये जो अपर एरिया है वहाँ पे ही स्थित हैं। नेक्स्ट है हमारे पास, बारालाचा दर्रा 4890 मीटर किस ज़िले में स्थित है? तो ये अभी हम डिस्कस कर चुके थे कि जो बारालाचा दर्रा है वो लाहौल स्पीति में प्रेजेंट है। क्वेश्चन नंबर 25 हमारे पास, भीम घसुतड़ी जोत कहाँ पर स्थित है? कि जो भीम घसुतड़ी जोत है वो कहाँ पे स्थित है? वो स्थित है हमारे पास कांगड़ा और चंबा में। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 26 है हमारे पास, रोहतांग दर्रे की ऊंचाई कितनी है? अब दो ही दोबारा से वही क्वेश्चन आ गया, रोहतांग दर्रा इतनी बार पूछा गया है, इट मीन कोई ना कोई बात तो इसमें ज़रूर होगी। तो ये काफ़ी फेमस है, इसकी हाइट है आपके पास 3978 मीटर। ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास, मकोड़ी जोत किस जिले में स्थित है? तो जो मकोड़ी जोत है वो स्थित है हमारे पास कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, दराटी दर्रा किस जिले में स्थित है? तो जो दराटी दर्रा है वो स्थित है चंबा डिस्ट्रिक्ट में। Option A is the right answer. Next है हमारे पास, तामसर दर्रा किस जिले में पड़ता है? कि जो तामसर दर्रा है वो कौन से ज़िले में पड़ता है? वो पड़ता है आपके पास कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में। तो गाइज इस वीडियो में इतना ही था। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.